नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश सनोडिया आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vivek GK and maths class में। दोस्तों आज के इस वीडियो हम देखेंगे Excellence School और Model School प्रेस परीक्षा 2021 की तैयारी के लिए। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे समान ज्ञान जो कि मध्य प्रदेश और भारत का, साथ ही विज्ञान के क्वेश्चन रहेंगे, साथ ही पर्यावरण के क्वेश्चन इसमें शामिल हैं और साथ ही जो वर्तमान घटना चक्र उससे संबंधित क्वेश्चनों को आज मैंने इस वीडियो में शामिल किया है। तो बहुत अच्छी तैयारी इस वीडियो के माध्यम से आपकी होने वाली है, तो वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। साथ ही मैंने सारे सब्जेक्ट को लेकर के 2020 और 21 में मैंने वीडियो को बनाया है, तो आप सारे वीडियोस को जरूर देखिए। निश्चित रूप से यदि आप इन वीडियो को देखते हैं तो ये 2021 की तैयारी के लिए जो है सारे वीडियो आपको बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए दोस्तों आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? तो भारत जो है सबसे लंबी जो सीमा है भारत के साथ वो है बांग्लादेश की। यहाँ पर डी नंबर का आंसर आ जाएगा। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दक्षिण भारत की बात हो रही है यहाँ पर। यदि हम सब यदि हम विश्व की सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो माउंट एवरेस्ट है जो कि हिमालय में है, और हम बात कर रहे हैं यहाँ पर दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी, तो यहाँ पर है अनाईमुड़ी। अनाईमुड़ी यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए नंबर का, जो कि सबसे ऊंची चोटी दक्षिण भारत की। आगे देखते हैं अगला जो क्वेश्चन हम यहाँ पर देख रहे हैं, निम्नलिखित में से दो श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है। हमको यहाँ पर दो पर्वत श्रेणियों के नाम बताना है जिसके मध्य में कश्मीर घाटी स्थित है। तो यहाँ पर जो आंसर है बृहद हिमालय एवं पीर पंजाल के मध्य में जो है कश्मीर घाटी स्थित है, बृहद हिमालय एवं पीर पंजाल। आगे देखते हैं अगला जो क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, भारत में निम्नलिखित राज्यों को उनके उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में व्यवस्थित करना है। यहाँ पर जो है चार राज्य दिए गए हैं, राजस्थान, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और कर्नाटका। इनमें हमको जो है सबसे पहला जिसका क्षेत्रफल सबसे अधिक है उसको बताना और फिर घटते क्रम में जो है हमको इनको बताना है। तो यहाँ पर यदि भारत की बात करें हम तो भारत का सबसे सबसे जो क्षेत्रफल वाला राज्य है, जो सबसे अधिक क्षेत्रफल जिसका है वो है राजस्थान है, दूसरे नंबर में मध्य प्रदेश का है। तो यहाँ पर हम पहले तो यहाँ राजस्थान दिया तो पहले नंबर पे राजस्थान आ जाएगा, नंबर वन पे राजस्थान आ जाएगा। फिर इसके बाद यहाँ जो दिए गए राज्य हैं उनमें फिर महाराष्ट्र का नंबर आ जाएगा। पहले नंबर पे राजस्थान आ गया, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र हो जाएगा और फिर तीसरे नंबर पे हो जाएगा कर्नाटका और चौथे नंबर पे हो जाएगा तमिलनाडु। तो यहाँ पर जो सीक्वेंस बन रहा है वो बन रहा है एक तीन एक तीन चार दो, एक तीन चार दो जो है यहाँ पर बन रहा है। तो हम देख लेते हैं यहाँ पर, यहाँ पर जो आंसर दिया गया है नीचे वो हमारा आ जाएगा यहाँ पर एक तीन चार दो। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा सी नंबर का आंसर, सी नंबर का, जो कि पहला राजस्थान है, फिर इसके बाद इसके बाद महाराष्ट्र है, फिर कर्नाटक है और फिर तमिलनाडु है। इस प्रकार से हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला जो क्वेश्चन है, भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? यहाँ पर बैरन, कार निकोबार, लिटिल निकोबार, उत्तरी अंडमान। तो भारत में एकमात्र जो है ज्वालामुखी जो है बैरन द्वीप है, बैरन ए नंबर का हो जाएगा, जो कि अंडमान निकोबार में स्थित है। भारत का एकमात्र ज्वालामुखी बैरन, बैरन द्वीप है, बैरन है जो कि जो कि अंडमान निकोबार में है। आगे देखते हैं हम देखते हैं दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में नीली क्रांति से संबंधित है? तो नीली क्रांति जो है, नीली क्रांति का संबंध है मत्स्य पालन से, फिशरीज से संबंधित है, मत मत्स्य पालन से संबंधित है। और जो नीली क्रांति है, और दुग्ध क्रांति जो है, श्वेत क्रांति जो है दूध उत्पादन से संबंधित है, और जो पीली क्रांति है वो दलहन तिलहन से संबंधित है, और जो हरित क्रांति है वो अनाजों से संबंधित है। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर जो है नीली क्रांति मत्स्य पालन से संबंधित है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर, हुदहुद चक्रवात से भारत का निम्नलिखित में से कौन सा तटीय क्षेत्र प्रभावित हुआ था? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा हमारा आंध्र प्रदेश तट। हुदहुद जो चक्रवात था उससे आंध्र प्रदेश तट जो है प्रभावित हुआ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय चंबल नदी पर बना है? चंबल नदी पे जो बना है यहाँ पर जो ऑप्शन में से राणा प्रताप सागर जो है बांध जो है बना हुआ है चंबल नदी पे। आगे देखते हैं अगला जो क्वेश्चन देख रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन कहाँ, अगला जो क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण शिपयार्ड है? तो यहाँ पर आप देख रहे हैं चारों ऑप्शन में जो है सबसे बड़ा शिपयार्ड जो है, शिपयार्ड है वो है कोची, कोचीन, बी नंबर का आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन हम देख रहे हैं, मध्य प्रदेश की उत्खात भूमि बेडलैंड परिणाम है। इसका जो आंसर होगा वो होगा अवनालिका अपरदन का, ए नंबर का आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैं इस वीडियो में महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को लिया हुआ है जो कि Excellence School और Model School प्रवेश परीक्षा दो हज़ार इक्कीस के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, ऐसे क्वेश्चनों को मैं इसमें शामिल किया है। तो आइए हम आगे देखते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा डी नंबर का उन्नीस सौ पचासी में। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना उन्नीस सौ पचासी। पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, साइलेंट वैली परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो यहाँ पर जो आंसर होगा केरल। साइलेंट वैली जो है केरल में है। आगे देखते हैं, भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है। हमको ऐसे शहरों के नाम बताना है जिनके द्वारा जो है स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जो है शहरों को जोड़ती है। सबसे पहले तो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किससे संबंधित है? तो यह जो परियोजना संबंधित है सड़क परिवहन से संबंधित है। और सड़क परिवहन से माध्यम से जो फोर लाइन है, फोर वे जो है, उसके माध्यम से जो शहर जोड़ रहे जुड़े हैं उसके बारे में हमको बताना है। तो यहाँ पर है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कलकत्ता। ये नंबर का यहाँ पर आंसर है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कलकत्ता। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन हम यहाँ पर देख रहे हैं, आलू है एक, आलू जो है एक कंद है। सी नंबर का आंसर यहाँ पर आ जाएगा। आगे देखते हैं, कौन सी गैस नोबल गैस कहलाती? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, नोबल गैस कौन सी गैस कहलाती है? नोबल गैस जो है कौन सी गैस कहलाती है? तो यहाँ पर कहलाती है noble gas helium. C number का आंसर हो जाएगा यहाँ पर, हीलियम को जो है नोबल गैस कहा जाता है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि है। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत, जो कि लीवर कहलाता है, यकृत को लीवर कहते हैं, तो लीवर जो है सबसे बड़ी ग्रंथि है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, स्तनधारियों में श्वसन होता है। स्तनधारियों में जो श्वसन होता है वो होता है फुफ्फुस, फेफड़ों के द्वारा होता है। डी नंबर का आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला जो क्वेश्चन देख रहे हैं दोस्तों, सिरका का रासायनिक नाम है। सिरका का रासायनिक नाम है, सिरका का रासायनिक नाम है एसिटिक अम्ल। ये नंबर का आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन हम देख रहे हैं, मायोपिया किस अंग का दोष है? मायोपिया किस अंग का दोष है? तो मायोपिया का संबंध है नेत्र से। नेत्र रोग होते हैं, दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष। इसमें जो मायोपिया है वो है नेत्र से संबंधित है। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? ऊष्मा को मापने की इकाई नहीं है इनमें से calorie, kilo kilo calorie, kilo joule. तो ये जो सब हैं तीनों वो ऊष्मा को मापने की इकाई है, लेकिन जो वाट है, वाट जो है ऊष्मा वाट से नहीं नापी जाती, बल्कि विद्युत जो है वाट में नापी जाती है। आगे देखते हैं, अगला है, साधारण बैरोमीटर में कौन सा कौन सा द्रव प्रयोग में लाया जाता है? साधारण बैरोमीटर में, जो साधारण बैरोमीटर होता है उसमें कौन सा द्रव जो उपयोग में लाया जाता है? तो साधारण बैरोमीटर में होता है पारा, मरकरी।
बी नंबर का आंसर है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण है। निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवाश्म ईंधन नहीं है? जीवाश्म ईंधन नहीं है। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस तीनों जीवाश्म ईंधन है, लेकिन यूरेनियम जो है जीवाश्म ईंधन नहीं है। यहाँ पर डी नंबर का आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है? नवीकरणीय स्रोत है जिसको हम फिर से प्राप्त कर सकते हैं। कोयला को प्राप्त नहीं कर सकते, कोयला एक बार जल गया तो फिर से प्राप्त नहीं कर सकते। नाभिकीय ऊर्जा इसको भी प्राप्त नहीं कर सकते। पेट्रोल इसको भी प्राप्त नहीं कर सकते। सौर ऊर्जा को फिर से प्राप्त कर सकते। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है हमारा सौर ऊर्जा। क्वेश्चन है, प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं, तो इनमें जो प्रथम पोषक स्तर प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं वो है हरित हरित पादक, जो हरे पौधे होते हैं वो प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं। यह डी नंबर का आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, ओजोन क्षेत्र का कारण है। ओजोन क्षेत्र का कारण है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ओजोन क्षेत्र का कारण है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। सी नंबर का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, इनमें से किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? यहाँ पर पर्यावरणविदों के नाम दिए गए हैं और इनमें हमको बताना है कि जल पुरुष किसको, किसका नाम है। तो सुंदरलाल बहुगुणा, राजेंद्र सिंह, यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा बी नंबर का आंसर है, राजेंद्र सिंह को जो है जल पुरुष के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन हम देख रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है क्वेश्चन दोस्तों, चिपको आंदोलन के प्रणेता हैं। चिपको आंदोलन के प्रणेता हैं सुंदरलाल बहुगुणा जी। सी नंबर का आंसर हो जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हम देख रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था पर्यावरण से संबंधित नहीं है? कौन सी संस्था जो है इनमें पर्यावरण से संबंधित नहीं है? विज्ञान एवं पर्यावरण केंद्र पर्यावरण से संबंधित है। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण संस्थान यह भी पर्यावरण से संबंधित है। भारतीय वन्य जीव संस्थान पर्यावरण से संबंधित है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग यह जो है पर्यावरण से संबंधित नहीं है। तो सही आंसर यहाँ पर जो है कौन सी संस्था नहीं है पूछा था, तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग जो है पर्यावरण से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर डी नंबर का आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, ए नंबर का आंसर है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन दोस्तों, 1972, 1972। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस राज्य में वर्ष 2011 की जनगणना में सबसे कम जनसंख्या घनत्व दर्ज किया गया है किया गया है? भारत की बात करें हम, सबसे कम जनसंख्या घनत्व जो है अरुणाचल प्रदेश का है और सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व जो है बिहार का है।
बिहार राज्य का। और यदि हम मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व जो है भोपाल भोपाल ज़िले का है और सबसे कम जनसंख्या घनत्व जो है डिंडोरी ज़िले का है। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में किस राष्ट्रीय नेता की स्मृति में उनके जन्मदिन पर राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन पर राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। तो यहाँ सी नंबर का आंसर आ जाएगा। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला जो क्वेश्चन देख रहे हैं, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम पारित हुआ, पारित हुआ है अधिनियम। बी नंबर का आंसर यहाँ पर हो जाएगा। 2005 में जो है पारित हुआ था मनरेगा कार्यक्रम। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला है गोल्डन एक्सपोर्ट प्रमोशन पार्क स्थित है। Golden ex golden export promotion park स्थित है इंदौर में। ए नंबर का आंसर हो जाएगा यहाँ पर। आगे देखते हैं दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की जनसंख्या है। मध्य प्रदेश की जनसंख्या यहाँ पर हम देखते हैं, मध्य प्रदेश की जो जनसंख्या अभी वर्तमान में वो है सात करोड़ पच्चीस लाख के आसपास है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो सबसे नज़दीक का डेटा है वो है यहाँ पर 7.2 करोड़। यहाँ पर जो आंसर है वो 7.2 करोड़, 7.2 करोड़। अगला क्वेश्चन हम देख रहे हैं दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है इंदौर। सी नंबर का आंसर हो जाएगा। जनसंख्या घनत्व हमने देखा था भोपाल का, लेकिन सर्वाधिक जनसंख्या जो है वो है इंदौर की। आगे देखते हैं, अगला है मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था है। मध्य प्रदेश की जो अर्थव्यवस्था वो कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था, ए नंबर का आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला जो क्वेश्चन हम देख रहे हैं, अगला क्वेश्चन है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का उद्देश्य गांव को मुख्य सड़क से जोड़ना, पक्की सड़क बनाना, दोनों उद्देश्य थे। सी नंबर का आंसर आ जाएगा, ए और बी दोनों। आगे देखते हैं क्वेश्चन हम देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त को, मेजर ध्यानचंद जी के जन्म दिवस पर 29 अगस्त को जो है बीस उनतीस अगस्त को जो है राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। ए नंबर का आंसर आ जाएगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है ऐशबाग स्टेडियम किस शहर में स्थित है? ऐशबाग स्टेडियम भोपाल में स्थित है। सी नंबर का आंसर हो जाएगा। और भोपाल में जो है तात्या टोपे स्टेडियम भी है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है भील जनजाति भारत में सबसे अधिक पाई जाती है, सबसे अधिक जनजाति मध्य प्रदेश में पाई जाती है। और मध्य प्रदेश में भी खास करके झाबुआ, अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन और धार डिस्ट्रिक्ट में जो है भील जनजाति पाई जाती है। और भील जनजाति का जो मुख्य त्यौहार है वो है भगोरिया। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में करेंसी प्रिंटिंग प्रेस कहाँ स्थित है? तो करेंसी प्रिंटिंग प्रेस जो है देवास में स्थित है, जहाँ पर नोट छपाई होती है। और अखबारी कागज, अखबारी जो कागज है वो नेपानगर में स्थित है। तो यहाँ पर जो करेंसी प्रिंटिंग प्रेस जो हो जाएगा वो है देवास, ए नंबर का आंसर हो जाएगा यहाँ पर। आगे देखते हैं, देखते हैं धूपगढ़ चोटी स्थित है। धूपगढ़ चोटी जो है पचमढ़ी में है। और यहाँ पर हम बात करें तो चोटी जो है महादेव पहाड़ी पर स्थित है और महादेव पहाड़ी जो है सतपुड़ा रेंज के अंतर्गत आती है। तो यहाँ पर महादेव पहाड़ी नहीं है तो सतपुड़ा रेंज पे हम यहाँ पर टिक लगाएंगे, तो ए नंबर का आंसर यहाँ पर सही होगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन हम देख रहे हैं यहाँ पर फैदोमीटर का उपयोग किसे मापने में किया जाता है? फैदोमीटर का उपयोग किया जाता है समुद्र की गहराई मापने में। सी नंबर का आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान की क्षेत्रीय अनुसंधान शाखा मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो यहाँ पर हम बात करें भारतीय वन अनुसंधान संस्थान जो है देहरादून में है और उसकी जो क्षेत्रीय अनुसंधान शाखा है हमारे मध्य प्रदेश में वो है जबलपुर में। बी नंबर का आंसर हो जाएगा यहाँ पर। आगे देखते हैं, माइक्रोस्कोप का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके अध्ययन में किया जाता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सूक्ष्म एवं पास की वस्तुओं के लिए, डी नंबर का आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने खोज की थी। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने खोज की है पेनिसिलिन की, ए नंबर का आंसर हो जाएगा यहाँ पर। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन, भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। भूकंप की तीव्रता मापी जाती है सीस्मोग्राफ से, यहाँ पर सीस्मोग्राफ से मापी जाती है और जो स्केल यूज़ किया जाता है वो रेक्टर स्केल होता है। आगे देखते हैं, दूध के घनत्व को मापा जाता है। दूध के घनत्व को मापा जाता है लैक्टोमीटर से, ए नंबर का आंसर हो जाएगा यहाँ। किस रक्त समूह का व्यक्ति सार्वभौमिक प्रदाता हो हो सकता है? किस रक्त समूह का जो व्यक्ति है वो सभी को ब्लड डोनेट कर सकता है? ओ नंबर का, सॉरी ओ ब्लड ग्रुप का, ए नंबर का आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, माइक्रोस्कोप का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके अध्ययन के लिए किया जाता है? तो सूक्ष्म एवं पास की वस्तुओं के लिए किया जाता है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो आपको मिल सके। वीडियो देखने के लिए आपको थैंक यू सो मच.